हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है jio academy में। ये रिक्वेस्टिंग वीडियो है। इशिता जी ने मुझे कमेंट बॉक्स पे बोला कि मैम प्लीज़ जो है, जो भी नया नोटिफिकेशन आया है गेस्ट अति अतिथि शिक्षक वालों का तो वो आप अपडेट कर दीजिए मतलब बता दीजिए। तो शायद यही नोटिफिकेशन है है ना? तो चलिए देख लेते हैं। अतिथि शिक्षक बाईस तेईस के लिए भर्ती जो होने वाली है मतलब परमानेंट भर्ती नहीं है, जो वन ईयर के लिए हमेशा आप लोग अप्लाई करते रहते हैं स्कूल के लिए, वैसी ही भर्ती है। तो जो नए आवेदक हैं, है ना, इसमें नोटिफिकेशन में जो नए आवेदक हैं मतलब जिन्होंने, जिनका अतिथि शिक्षक पोर्टल में कोई भी पंजीयन नहीं है और वो चाहते हैं अतिथि शिक्षक बनना तो वो नवीन पंजीयन करा सकते हैं, उसकी लास्ट डेट बता दूँगी मैं। और इसी नोटिफिकेशन में आधार ई के वाई सी मतलब के बारे में बताया गया है कि यदि आपका आधार नहीं है ई के वाई सी तो आप उसमें करवा सकते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ में यदि आपने पूर्व पंजीकृत मतलब आप पुराने आप हैं जिनका तो शिक्षक पोर्टल में पंजीयन है, लेकिन जैसे कुछ योग्यता में संशोधन करना है कि मान लो आपके परसेंटेज उन्नीस बीस हो गए, है ना, या कि फिर आपने डीएड करा है, आपने बीएड भी कर लिया है, तो उस, आ, मतलब डिग्री अपडेट करवा लीजिए, या कि फिर आपने पीजी कर लिया है और तो उसका भी अपडेशन कर करवा लीजिए, है ना। तो इस तरीके से यही है इस नोटिफिकेशन में। तो देख लीजिए क्या लिखा हुआ है। विद्यालयों में अतिथि शिक्षकों की व्यवस्था हेतु ऑनलाइन अतिथि शिक्षक प्रबंधन प्रणाली जी एफ एम एस, इस ऑनलाइन जो प्रणाली शिक्षक अतिथि शिक्षक प्रबंधन प्रणाली है जिसे जी एफ एम एस कहते हैं, उपयोग किया जा रहा है। अतिथि शिक्षक पोर्टल में नवीन पंजी पंजीयन आधार ई के वाई सी पूर्व पंजीकृत आवेदन में योग्यता में संशोधन या सत्यापन की प्रक्रिया प्रारंभ की जा रही है। पोर्टल में पंजीकरण एवं सत्यापन की प्रक्रिया पर है, मतलब पूरी इंफॉर्मेशन दी गई है। एक बात और, जो पुराने हैं जो कहीं कर रहे हैं तो वो वहीं करते रहेंगे, है ना, मतलब उन्हें हटाया नहीं जाएगा। चलिए और क्या लिखा हुआ है, बाईस तेईस के लिए, है ना, सीएम राइज स्कूलों में मतलब विद्यालयों में अकेडमिक के अतिरिक्त सह अकेडमिक स्टाफ भी शामिल है, है ना, सीएम राइज की बात की जा रही है। सह अकेडमिक स्टाफ के रिक्त पद विरुद्ध अतिथि शिक्षक की व्यवस्था अतिथि पोर्टल के माध्यम से की जाएगी। और मैं बता दूँगी सह अकेडमिक स्टाफ कौन-कौन से हैं जो शामिल होंगे, ठीक है ना। अकेडमिक में जो पढ़ाते हैं वो अकेडमिक हो गए, और सह सह अकेडमिक में मैं लिस्ट बता दूँगी, आप तो आप भर सकते हैं। आपके पास डिग्री होगी, जैसे कुछ लोग बीपीएड होंगे या फिर जिन्हें पास योग योग की डिग्री होगी, तो बता दूँगी कौन कौन से सह अकेडमिक वाले में आते हैं, ठीक है ना। सह अकेडमिक स्टाफ के रिक्त पद के विरुद्ध अतिथि शिक्षक की व्यवस्था अतिथि पोर्टल के माध्यम से की जाएगी, है ना। इसको तो मैंने पढ़ लिया है, चलो। और सह अकादमिक पदों के लिए निर्धारित शैक्षिक योग्यता के आधार पर जनरेट होने वाले स्कोर कार्ड की जानकारी उपलब्ध होगी, जानकारी उपलब्ध होगी। मतलब जितना भी स्कोर कार्ड होगा आपका, वो आप जी एफ़ एम एस के थ्रू आपको स्कोर कार्ड पता चल जाएगा कि कितना है आपका स्कोर कार्ड, उसके अकॉर्डिंग फिर आपकी भर्ती होगी। बता दूँगी नवीन पंजीयन कैसे करना है। नवीन आवेदक पोर्टल पर प्रदर्शित समस्त जानकारी पंजीकृत करेंगे और आधार ई के ई के वाई ई के वाई सी मतलब नो योर कस्टमर, यही होता है ना। हाँ, करने के उपरांत आवेदन को संकुल प्रचार से सत्यापित कराया जाए जिससे स्कोर कार्ड जनरेट हो जाए। ठीक है, मतलब आपको पहले अपना सारा सारी इन्फॉर्मेशन अपडेट करनी है, जैसे टेंथ ट्वेल्थ बी एड और पीजी जो भी आपने करा है, यूजी करा है, सबको आप अपडेट करा करके आधार ई के वाई सी कराने के बाद आपको समस्त डॉक्यूमेंट्स लेकर के जो भी आपके आसपास जो भी संकुल हैं वहाँ पे प्रचार से आपको सत्यापित कराना होगा और जिसी से जिससे आपका स्कोर कार्ड जनरेट होगा। मतलब आपकी आईडी लॉक कर दिया। देखो पहले क्या करेंगे, प्रचार पहले आपका वेरीफाई कर देंगे, हाँ ये जो भी डॉक्यूमेंट्स लेके आया वो सही फिल है, तो वो लॉक कर देंगे आपकी आईडी। फिर आपके बाद मतलब उसके बाद आपका स्कोर कार्ड जनरेट हो जाएगा। ठीक है ना, ये नवीन पंजीयन के लिए है। पूर्व पंजीकृत आवेदन में ई के वाई सी तथा सत्यापन, आवेदक जिनकी जानकारी सत्यापित नहीं है वो लॉग इन वो लॉगिन के उपरांत अपनी जानकारी में संशोधन कर सकते हैं। जैसे कुछ परसेंटेज उन्नीस बीस हो, हो गए, या कि फिर आपका कोई नई डिग्री आई है, बी एड डी एड जो भी डिग्री आई है ना, तो उसके अकॉर्डिंग आप वो करके अपडेट करा करके जो भी आप आपके आसपास जहाँ पे प्रचार के थ्रू मतलब जो भी संकुल है जहाँ पे प्रचार लोग वो करते हों, मतलब आपका आईडी लॉक करते हो और वेरीफाई करते हैं, तो आप वहाँ जाकर अपना वेरिफिकेशन करा करके आईडी लॉक करा लेना, फिर आपका स्कोर कार्ड जनरेट हो जाएगा। संशोधन के उपरांत आवेदन आवेदन को संकुल प्रचार से सत्यापित अवश्य कराएँ, जिससे कि स्कोर कार्ड जनरेट हो जाएगा। पूर्व से सत्यापित आवेदन जिनके स्कोर कार्ड उपलब्ध हैं में संशोधन, आप जिनके पहले से ही उपलब्ध हैं यदि उनको संशोधन कराना है तो आवेदक जिनकी जानकारी सत्यापित है उनको आवेदन को अनलॉक कराना होगा। पहले आप अनलॉक करोगे, ठीक है, जैसे मैंने जिनका स्कोर कार्ड पहले से जनरेट है तो यदि आपको संशोधन करवाना है उसमें तो उनको पहले अनलॉक करना होगा। अनलॉक प्रक्रिया में आवेदन में दर्ज मोबाइल पे एक ओ टी पी आएगी। जब भी आपने अतिथि शिक्षक वाले पोर्टल में आपने कभी अप्लाई किया हो तो जो भी नंबर से आपने अप्लाई किया हो मोबाइल नंबर से, तो उस पर आप ओ टी पी आएगी, जिसको अंकित करने के पश्चात आवेदन अनलॉक हो जाएगा, है ना। जो प्रोफाइल होगी आवेदन की, आ, आवेदक की, तो उसका आवेदन अनलॉक हो जाएगा। अनलॉक होने के पश्चात आवेदक अपनी जानकारी फिल कर पाएगा। जैसे कुछ लोग जो हैं मतलब सह एकेडमिक के लिए <coughs> स्टाफ के लिए, मतलब सी एम राइज स्कूल के स्कूल में सह एकेडमिक स्टाफ के लिए कुछ आ, मतलब कुछ क्वालिफिकेशन जो मतलब पर्टिकुलर जो भी क्वालिफिकेशन रखते हैं, उनके लिए वैकेंसी आ रही है। मतलब वैकेंसी क्या भर्ती आ रही है अतिथि शिक्षकों की। तो वो जैसा कि वीडियो में स्टोरेज वाली प्रॉब्लम आ गई थी तो चलिए अपना वीडियो कहाँ तक ख़त्म हुआ था, कहाँ से ख़त्म हुआ था? मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, जो भी जिस नंबर से आपने आवेदन किया है, उस उस मोबाइल नंबर पे आपकी ओटीपी आएगा और जिसको अंकित करने के पश्चात आवेदन अनलॉक हो जाएगा और अनलॉक होने के पश्चात आप आवेदक अपनी जानकारी में अवश्य संशोधन करा सकते हैं। ध्यान रखा जाए कि संशोधन के उपरांत आवेदन को संकुल प्राचार्य से सत्यापित कराया जाए, जिससे कि स्कोर कार्ड जनरेट हो सके। संकुल प्राचार्य क्या करेंगे? वेरीफाई कर देंगे और आपकी आईडी लॉक कर देंगे, जिससे आपका स्कोर कार्ड जनरेट हो जाएगा। ठीक है ना? कब तक है जब कि आप लोग अपना पंजीयन, नया पंजीयन करा सकते हैं और या कि फिर कुछ भी संशोधन करा सकते हैं। ई के वाई सी भी संबंधित जानकारी भी अपलोड कर सकते हैं दस जून तक, ठीक है ना? और कब तक अपनी आईडी लॉक करा सकते हैं? ग्यारह जून के अंदर अंदर। मुझे लगता है शायद इसकी डेट बढ़ेगी, लेकिन अभी आप तो करा ही लो। आवेदक द्वारा दर्ज की गई जानकारी का संकुल प्रचार द्वारा G F M S portal पर सत्यापन ये करना होगा। और यदि आपने आज कराया है मतलब आज ही करा, कल कराओगे ना तो कल ही जा कर के वेरीफाई करा लेना संकुल प्रचार से, जो भी आपके आसपास जो भी संकुल लगता हो उसमें जा कर के। एक बात और, जिन लोगों इक्कीस बाईस में पढ़ाया है वो अतिथि शिक्षक वहीं रहेंगे जहाँ पहले थे, ठीक है। जिनका पहले से ही सब कुछ अपडेट है उनके कुछ नहीं करना है, आ, वो बाईस तेईस के लिए भी उसी स्कूल में ज्वाइन करेंगे। चलो ये सारी इन्फॉर्मेशन आप लोग पढ़ लेना, ठीक है। चलो कैसे आपको पंजीयन कराना है, साइट पे जाना है और मोबाइल नंबर डालना है, फिर उसके बाद ओटीपी जनरेट होगी। एक मिनट, एक मिनट, एक बात और बताना भूल गई कि सीएम राइज में कौन-कौन सी वैकेंट सीटें हैं, मतलब वैकेंट क्या अतिथि शिक्षक की भर्ती किन किन उसमें होगी, है ना। तो पहले तो उसके बारे में थोड़ा बता देते। ये रहेंगे सीएम राइज विद्यालय के लिए पदों का विवरण। एक मिनट, स्क्रॉल नहीं हो पा रहा है, ठीक है ना। अकेडमिक के लिए पूर्व प्राथमिक शिक्षक रहेंगे और सह अकेडमिक पद के लिए लाइब्रेरियन, खेलकूद शिक्षक, शारीरिक शिक्षक, प्रयोगशाला सहायक, संगीत शिक्षक, गायन, ठीक है, संगीत शिक्षक वादन, इसी तरीके से संगीत शिक्षक नृत्य, ठीक है ना, फाइन आर्ट्स, मनोवैज्ञानिक, साइकोलॉजिस्ट, इसी तरीके से आईटी शिक्षक और कैरियर काउंसलर।
आप इन पर आप अप्लाई कर पाओगे। मतलब आपके पास यदि बी लीव की डिग्री है है ना तो आप उसको अपलोड कर देना डॉक्यूमेंट्स। यदि आपके पास बी पी एड है या कि फिर योग से करा है तो आप अपडेट कर सकते हो प्रोफाइल। प्रयोगशाला सहायक, जिसमें आप यदि आप साइंस से बिलोंग करते हो तो प्रयोग प्रयोगशाला शाला सहायक के लिए आप एलिजिबल हो गए। यदि आप संगीत शिक्षक गायन मतलब आपने संगीत से बीए करा है तो उसके लिए भी एलिजिबल रहोगे। संगीत शिक्षक वादन, है ना, ये आप लोग अपना देख लेना। यदि आपने करियर काउंसलर में एक वन ईयर का डिप्लोमा लिया है तो इसके लिए भी एलिजिबल रहोगे। यदि आपने साइकोलॉजिस्ट हो, है ना, एमए करा है साइकोलॉजी से, या कि फिर बीए करा है साइकोलॉजी, आपका सब्जेक्ट रहा है, तो कहीं ना कहीं आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। चलो, तो हमने पूरा जब भी डिटेल में नहीं देखा था उसको कि कैसे क्या करना है अतिथि शिक्षकों का आ, मतलब जो नया आवेदन है, पंजीयन कैसे कराना है, तो उसको पहले देख लेते हैं। ये मोबाइल नंबर आपने वो करा, लिखा और ओटीपी जनरेट हो जाएगा। फिर उसके बाद आपको समग्र आईडी पे जाना है, फैमिली आईडी दर्ज करना है। फिर उसके बाद समग्र आईडी और फैमिली आईडी के लिए आपको Samagra dot G O V dot in में जाना है, ठीक है। इसके बाद ये सारी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी और ये सारा कुछ आपको डालना होगा डिटेल में। आप लोग जैसे जैसे पोर्टल खोलता ओपन होता जाएगा वैसे वैसे आप लोग अपना करते जाना, ठीक है ना। अब हाँ, यहाँ से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा। आपका नेम, एक मिनट, आपका आधा, आधार कार्ड में जो नेम डला हुआ है, डीओबी क्या है, यदि आप मैरिड हो तो मैरिड, अनमैरिड हो तो married, unmarried, father name, mobile number, है ना, कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, मदर्स नेम क्या है, मेल आईडी क्या है, मेल आईडी और मोबाइल नंबर सही डालना, अभी तक का स्वयं का पता, ये सब आपको वो करना होगा, लिखना होगा। चलो, ये सारे इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, इनको अच्छे से रीड कर लेना। कुछ इस तरीके का दिखाएगा, चेक स्टेटस, ई के वाई सी, अनुभव प्रमाण पत्र का दावा, अपडेट, क्वालिफिकेशन, प्रिंट आउट, है ना, अनलॉक एप्लीकेशन। तो जिन लोगों का मतलब पूर्व में आवेदित हैं लेकिन उनको संशोधन करना है तो पहले एप्लीकेशन अनलॉक करना पड़ेगा, फिर उसके बाद आपको आ, मतलब डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे, मतलब जो भी आपने एक्स्ट्रा करा है उसका, उसकी सारी इन्फॉर्मेशन इसमें लिखनी होगी, ठीक है। हम्म। एक बात और, यदि आवेदक के स्नातक में इतिहास, संस्कृत और संस्कृत साहित्य और हिंदी साहित्य विषय है तो आप एस एस टू के लिए साइंस के लिए भी सॉरी सोशल साइंस के लिए भी एलिजिबल रहोगे, संस्कृत के लिए भी एलिजिबल रहोगे और हिंदी के लिए भी एलिजिबल रहोगे, ठीक है ना। यहाँ से प्रिंट आउट निकल निकाल सकते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे।
सारी इन्फॉर्मेशन आपको पुटअप करनी पड़ेगी उसमें। चलो, और देख लेते हैं कि क्या क्या है। ये सारा कुछ आप लोग देख लेना। हाँ अब ये संकुल के लिए, आप लोग के लिए नहीं है। संकुल के द्वारा पंजीयन सत्यापित करना, कैसे करना होगा वो उनकी प्रोसेस है। ठीक है? चलो ये देखिए, ये दिया हुआ है। जैसा कि मैंने पहले भी बता दिया है। And thank you.